Hello friends, Aaj me lekar aai hu सिंपल aalu ki mithai. ये बनाना जितना आसान है, टेस्ट भी उतना ही लाजवाब है। तो चलिए हम साथ मिलकर बनाते हैं। तो सबसे पहले मैंने दो बड़े साइज़ के आलूओं को उबाल लिया है। आप चाहो तो इसे पतले पतले स्लाइस में कट कर स्टीम भी कर सकते हो। अब एक मिक्सर जार लेंगे और उबले हुए आलूओं को डाल देंगे। साथ ही इसमें ऐड करेंगे आधा कप दूध। ढक्कन को बंद करेंगे और चलिए अब हम इसे पीस लाते हैं। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं बहुत ही स्मूथ सा पेस्ट तैयार है। ऐसा लग रहा है जैसे ये कोई क्रीम हो। अभी इसे हम साइड में रखते हैं और आगे की तैयारी देख लेते हैं। अब एक पैन लेंगे, पैन में हम ऐड करेंगे आधा कप चीनी। तो चीनी आप अपने अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और इसमें हम बिना पानी ऐड किए हुए इन्हें हम धीमी आंच में तब तक पकने देंगे जब तक ये मेल्ट ना होने लगे। तो एक मिनट बाद आप देखेंगे ये हल्की हल्की मेल्ट होने लगी है। तो हम इसे एक बार और चला देंगे। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं चीनी मेल्ट हो गई है। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे एक तिहाई फ्रेश मलाई। अगर आपके पास फ्रेश मलाई नहीं है तो आप दूध को गाढ़ा होने तक पका लें और फिर इसमें ऐड कर दें। अच्छे से मिक्स मिला लेंगे जब तक चीनी और मलाई एक दूसरे से घुल मिल ना जाए। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे फ्लेवर के लिए इलायची का पाउडर और वापस से इसे हम अच्छे से मिक्स करते हुए इसे हम दो मिनट तक और पका लेंगे। फ्लेम को हम धीमा आंच पर रखेंगे, सभी को अच्छे से मिक्स कर पकाएंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे आलू के पेस्ट को। इसे हम लगातार चलाते हुए दो मिनट तक पका लेंगे। फ्लेम को हम धीमा ही रखेंगे। सभी को अच्छे से मिक्स कर पकाएंगे। सभी जब आपस में घुल मिल जाए तो हम फ्लेम को हाई टू मीडियम पर रखेंगे और लगातार चलाते हुए इसे हम पका लेंगे। तो फ्रेंड्स, आपने मिठाई कई तरह की बनाई होगी, लेकिन आप एक बार इसे ज़रूर ट्राई करके देखिएगा, बहुत ही टेस्टी बनते हैं और सबसे अच्छी बात यह है कि कम सामान में बनकर ये तैयार हो जाती है। अब हम इसमें दो से तीन चम्मच देसी घी डालेंगे। अगर आपके पास नॉनस्टिक बर्तन हो तो इस मिठाई को बनाने के लिए दो से तीन चम्मच घी काफ़ी है। अगर आप कोई और बर्तन में बना रहे हैं तो घी थोड़ा ज़्यादा लग सकता है। इसे जितने अच्छे से पकाएंगे मिठाई हमारी उतनी ही टेस्टी बनेगी। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं पेस्ट हमारा पहले से ज़्यादा थिक हो चुका है। तो इसे हम चार से पाँच मिनट तक पका लेंगे।
अब हम इसमें ऐड करेंगे एक चौथाई कप डेसिकेटेड कोकोनट, जिसे नारियल का बुरादा भी कहते हैं। इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। डेसिकेटेड कोकोनट डालने से आपको ये पता ही नहीं चलेगा कि ये आपने आलू से बनाया है। डेसिकेटेड कोकोनट डालने से इसमें एक अच्छी सी बाइंडिंग आ जाएगी। अगर आपके पास डेसिकेटेड कोकोनट नहीं है तो आप इसकी जगह पर मखाने को रोस्ट कर लें और उसका पाउडर बनाकर उसे ऐड कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आप सबसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर वीडियो आपने यहाँ तक देख ली है और वीडियो में कुछ भी अच्छा लग रहा हो तो प्लीज़ प्लीज़ दिल खोल कर लाइक शेयर करें और मेरी इस छोटी सी फैमिली का हिस्सा बने। तो आप देख सकते हैं ये डो फॉर्म में आ चुका है। तो अब हम इसे हल्का ठंडा होने देंगे और इसे बटर पेपर में डाल इसे हम अच्छे से मिक्स कर रोल कर लेंगे। अब इसे हम फ्रीज में पाँच से दस मिनट तक सेट होने के लिए रख देते हैं। तो फ्रेंड्स, लगभग दस मिनट हो चुके हैं और आप देख सकते हैं रोल एकदम सेट हो चुका है। तो अब हम इसे बटर पेपर निकाल लेंगे और आप अब इसे डेकोरेट कर लें। चाहे तो आप इसे इस पर चांदी का वर्क लगा लें या फिर खसखस को रोस्ट कर इस पर आप ऊपर से लगा सकते हैं। तो मैंने यहाँ थोड़े से चांदी का वर्क लगाया है और खसखस को रोस्ट कर ऊपर से डाला है। आप डेकोरेट अपने पसंद से कर सकते हो, जैसे आपको पसंद हो। तो फ्रेंड्स, मिठाई तैयार है। चलिए अब हम इसे कट कर लेते हैं। तो हम इसे आधे इंच की दूरी पर कट कर लेंगे। तो कट कर आप देख पा रहे हैं, बहुत ही आसान से ये कट हो रहा, बिल्कुल भी मुश्किल नहीं हो रही। इससे आपको पता लग रहा होगा कि मिठाई हमारी कितनी सॉफ्ट बनकर तैयार हुई है। तो फ्रेंड्स, लीजिए तैयार है सिर्फ आलू से बनने वाली लाजवाब सी मिठाई। तो आप नवरात्रि आ रही है तो आप उसमें इस मिठाई को बना सकते हैं, या फिर आपको मीठे में कुछ खाना हो और घर पर कुछ ना हो तो आप आलू से इस मिठाई को बनाकर तैयार कर सकते हैं। बहुत ही टेस्टी है, यकीन मानिए एक बार ट्राई करना तो बनता है। तो फ्रेंड्स, बहुत ही आसान सी रेसिपी है, एक बार आप इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। फ्रेंड फैमिली के साथ शेयर करें। मिलती हूँ फिर नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। धन्यवाद अपना समय देने के।